कि प्रासेस का मतलग क्या होता है कि इंपड कितना वर्टेज दे रहे हैं हम 220 बैटरी को कितना चाहिए तो 220 वर्ट को इसको जितना जरुवत है उतना वर्टेज को कम करना नजी पहला अगर बिना कम करके वह एडाप्टर भी कि अगिए से बना के दोसटा पीस वर्ट अगर मुबाल फोन को कनट करे तो मुबाल क्या होता लास्त होया था बहुत वाइड बैटरी को चाहिए 3.7 to 4.2 only but we are giving 220 volts here if we convert 220 volts to AC to DC directly if this 220 volts given to this battery directly then mobile phone will be blast क्या होता है मोबैल फून क्या होता है तो पहला चार्जिंग एडाप्टर से डाटरी को वोल्टेज देने से पहले पहले क्या करना 220 वोल्ट को पहला क्या करना 5 वोल्ट में कम करना कि इतना वोटनि में कम करना तो 220 वोल्ट को कंच वोल्ट में कम करने को क्या मूलते स्टेब डाउन भरसर क्या Watching काक्षम से स्टेपडाउन रहे तो इसको इसको consistent क्रांस प्लाइगे वोग outta तो step down तो step down क्या हो गया दीजित नहीं अभी तो बैटरी को क्या चाहिए बिज़ी चाहिए एसी को स्टोर नहीं करता बैटरी एसी को स्टोर क्यों नहीं करता मालूम है गाए है कि एसinkyसा रहता थो एक समैंजो यह पॉसुटवाइव सब्सक्राइब उन्हें शुटवाइब उस्वाइः तुपm इन्गेटिव उन्हें तो यह पाs नुक्त क्या हो गया हुआधा तो निच्स अंत्य सब्सक्राइब लूटyu न। टैसे की हमाको अधर 2010 music इसके मित्लब scripture कि इसी बैटरी के सब को दा सकते की येसिवाया बेटरी नहीं कर जाएंग यूह मेला कॉस्ट हुआ आ घा है जब यह क्या होता है चार्ज होता नेश्ट नेगीटीव आते ही क्या होता चार्ज हो याता अगर स्टोर नहीं होता तो स्टोर कोल सा करन्ट को करते बैटरी DC को स्टोर करते DC में क्या रहता है एक वायर में प्लेस एक वायर में मैनस प्लेस को दे देते मैनस मैनस को दे देते प्लेस मैनस नहीं होता मैनस प्लेस नहीं होता नहीं इस यह क्या करना विदर भी enjoy ऐसा AC को DC convert करने को क्या बोलते है rectification process को करता है mobile phone के अंदर चार्जिंग adapter के अंदर रहेगा इनने क्या करता है AC को क्या करेगा DC में बनाएगा convert करेगा तो AC DC में कैसा बनाता और बाग में next अब फंक्शन बोर रूंकाले यह diode converts AC into BC वो कैसा convert करता बाग में देख लेंगे तो इसको क्या बोलते है जो AC करंटी input दिये उसको DC में convert करने का process को क्या बोलते है rectification process बोलते है क्या बोलते है रेक्टिफिकेशन प्रोसेस तो रेक्टिफिकेशन का मतलब क्या है तो process of converting AC into DC सर्कुट में वो ही रहता जी यह पूरा circuits रहता ना TV में मूबाइल फोन में एक जागा पर DC को AC में convert करना पड़ता एक जागा पर DC को AC में convert करना पड़ता उल्टा conversion inversion वही काँ हो था मूबाइल फोन में conversion inversion conversion inversion वही से DC को DC रहाना एक जागा पर DC को AC रहाना एक जागा पर DC को यह से बराना पड़ता एक जागा पर अब इस्ते पहले LED ड्राइवर के बोलना जी LED ड्राइवर को जालीशल को कितना वोटे चाहिए 40W चाहिए कि इसको 40 चाहिए इस इसको क्या करता है कि बूटेज को क्या करना पढ़ता है कि बूस्ट को कौन सा वुटेज बूस्ट होता है कौन सा O integrity boost होता एए क्या करना पड़ता को या Timothy अगर यह कंवर्ट करना पड़ता जब R होने के बाद फिर में करना पड़ता है कि पूर वही रहता है को यह सी बोलतो नहीं मालं प्रेगिलेशन नहीं मालूम् यह पूरा मनुफ दो कुछ में नहीं आता है ता जायरा क्या यह ना बेसिक नालेड्च इलेंड बिटा लेना कुछ सब्जेक्ट एलेक्रोनिक्स टीवी का समझो मुबाल का समझो लाप्टाक को समझो इनी सरीक्यूट बेसिक नालेज परफेक्ट रहे तो अब कुछ भी फ्यूचर में समझ में आता एजली रिपेर कर सकते हैं समयगे ना तो इसी लिए तो पहला चार्जिंग एड़ेट सब्सक्राइट बढूट इसी का सब्सक्राइब आइओ,' बलते हैं nothing but the process of converting AC into DC known as rectification, AC को DC बनने को क्या बोलते हम, rectification बोलते, okay, right, this is the rectification, AC DC बनाना, तो next क्या है, AC DC डायड बनाता बोले ना, तो इन्हें क्या करता, direct purities में नहीं बनाता, pulse heading DC में बनाता, pulse heading DC, मतलब AC कैसा रहता, ऐसा रहता, pulse heading DC कैसा रहता, ऐसा रहता, pure DC कैसा रहना चाहिए, ऐसा रहना चाहिए, इसको बोलते हम, pure DC, ये क्या है, AC, ये क्या है, pulsating DC, ये क्या है, pulsating DC, ये क्या है, pure DC, तो यह diode क्या करता यह सी को pulsating DC में convert करता तो यह pulsating DC को pure DC में convert करने वालको ने एक condensers Mobile phone charging adapter के अदर भी क्या रहता? condenser रहता, capacitor बोलते देखा है, capacitor यहाँ condenser, उच भी बोलो, capacitor बोलते भी correct गोड़े, capacitor बोलते भी correct गोड़े इन्हें क्या करता बोलो तो pulsating DC को क्या करता? pure DC में convert करता, उसको बोलते हैं, filtration, जा बोलते हैं, filtration, एक एक प्रॉसेस में एक वोड़ रहता, filter नहीं हो रहा जी, regulation नहीं हो रहा जी, step-down नहीं हो जी, step-up नहीं हो जी, एक फूर टेखनीकल वोड़ से, इसके meaning जब मालम होना चाह है, 220 वोड़ को 5 वोड़ में convert करने को क्या बोलते है, step-down process, step-down करने के बाद AC को DC बनाने को क्या बोलते है, rectification process, वो pulsating DC को pure DC में convert करने को क्या बोलते है, filtration process, filtration कून करेगा, condenser करेगा, filtration कून करेगा, condenser करेगा, AC को DC कून बनाएगा, diode बनाएगा, step-down कून करेगा, transformer करेगा, सब्सक्राइन प्रण्सक्राइव सब्सक्राइब उन से सने अगति अंति अगर सब्सक्राइब आप कोंसं टक्तिक से ताप्टर को से नहीं देख से कर रहे हैं when jumping किस निए यह किसमने होते है रिजकर की मतलब क्या है पूरा जांकरी होना ज़रूरी है चार्चिंग शार्टिंग क्या औब लुगा की सबता है टेकनिकल टारंस उसमें तो अभी तुम्हां में बता रहूं मॉबाइल फॉन दो ब्लाक डीग्राम मॉबाइल फिन में पहला सेक्शिन कौन सा है चार्जिग एडाप्टर तो चार्जिग एडाप्टर में कौन डाप्टर तो आओछ वेलंगे क्या है तूपकर कितना देटाओ अऊन्ख प्रस्पार्पर 5 uld देटा फ़िमफ भीfelt क्या डेक्रिफिकेशन ये उडेक्रिफिकेशन भूलते हैं क्या बूलते हैं मागर वो डाइओड क्या चाहिए ये सीकुं डिसे में नेक्रिंट करता हुआ क्या बोलते हैं पॉल्स इटिंग डी-सी बोलते हैं तो कैसे कंवेट होता है बाद में स्क्रास हे ओ एसी डीसे बनता वह ड़यू है ऑसा काम करता हो नेक्श्ट क्लास है ओके तो हिल्ट्रेशन बोलते हैं तो condenser filtering कर रहा, AC को DC diode कर रहा, voltage को कम करने वाला को है, transformer, transformer एक कम कर रहा, diode एक कम कर रहा, condenser एक कम कर रहा, right, ओके, next क्या है, regulation, next क्या है, regulation, regulation का मतलब क्या है, एक charging adapter है, क्या है, charging adapter, इसको voltage कितना दे रहे, 220 volt दे रहे, इतना voltage दे रहे, output कितना आता बोले, 5 volt आता बोले, input 220 आये, तो output 5 volt आता, तो 5 volt दिये तो, नार्मल जितना देर में charge होना, उतना देर में charge होता, तो battery charging कोने के लिए कितना टाइम लगता, generally, 1 to 4 hours, battery charging कोने के लिए टाइम लगता, जब 220 input आये, तो, जब output 5 volt आये, तो, चार्ज होने के लिए, एक गंटे से, तिन चार गंटे होता, फर एक्जांपल, ये 220 से 240 आ गये, कितना आ गया, 240 आ गया, तो ये 5 volt आ जागा, पर कितना आता, 7 volt आता, input बढ़ गया, output भी क्या होता, बढ़ आता, input खम हो गया, अगर input फर एक्जांपल, 200 हुआ, तो output कितना होता, 3 volt ही होता, इन्पुट गरिया, तो áउटपुट भी कम हो गया, इन्पुट ज्यादा हो गया, तो output भी ज्यादा हो गया, इन्पुट नार्मल है, तो आउटपुट भी नार्मल है, ऐसा ओता नहीं होता, AC करणट, ये कभी भी कांशन रहता ता क्या है, है जब कितना रहना चाहिए है कि ढाल स्तोब 27 आपने से तो इस अहीं में कि ढूसोग अब किटना आरा ने सिस्टोभ तरगे तो नाहीं होता तो भूर्टेज इन्पड़ वोल्टेज कांचट नहीं? में थिए रहता है अगर इनपुट बढ़ गया तो ऑट्पुट भी रहता है तो क्या होता है दो गंटे में चार्ज होने के बाट्री एक घंटे में चार्ज होता अज़ा है ना जादा वोटे देको जल्दी चार्ज होता है कर अच्छा है यह वा है गर बास यह बां एक पर सब्सक्राइन है रख गलेख नोशटने कि अध्रे रहता छूट्वर है है लोगिकरन अल्यास ऑसप्स अधर इस सब्सक् कि व्यारता होे बैतर इंद्र पाइटरी ब्लास होना के लिyan chance हो पूरा इस नए वनतुर तो इंस बैटरी को दे श्क ऐगिने रेना चाहिए छाइए इंप्रण जाद आये तो भी सैर सने इंप्रण काइख 시청 कीषळे थीट piękना चाहिए ज्याद चेरा मुलिंट प्रें को न में श्लारी प्लाल मौत यहांता रा चार्जिंग अभा चार्जींग वर अब्र आठ्र आज्ए ermeion, के तुबॉ। सब्सक्राइड बढ़ राम इसका मतलब स्वावत प्रम इस न में आ सब्सक्राइडio न सब्सक्राइड ये एडाप्टर, इन्पुड वोल्टेज 110 वोल से लेके, 240 वोल्ट तक जित्त भी आने तो, आउट्पुड एग्जाक्ली 5 वोल्ट देता, ऐसा 5 वोल्ट कांस्टंट रखने के लू क्या बोलते हैं, रेगिलेशन बोलते हैं, सारकेपस चार्जिंग एडाप्टर दे बोले, एक चार्ज, गोबर का चार्जिंग राप्टर देगे, वोल्टेज दे दो, इन्पुड वोल्टेज तो आउट्पुड वोल्टेज को एडेज, वोल्टेज को पांच वोल्ट आप वोल्ट आग्वादा, वो रेंज रहता, बन्टेंग से 240 के बीच में जितना भी आने दो आप्ट वोल्टेज को कैसा रखता रखता एसा और सब्सक्राइब काम करता अधाप्टर के अंदर प्सक्राइब अधाप्टर भी संप्स है बोबल चार्जिंग अडप्टर भी संप्स है तो मैं गया हर ना मैं एकजिम ड्वोल्ट से लेकर दो सवचालेश यहां लिखा कर दोसुचालेश। आइसा 110 से लेकर 240 दख जितने आने दो ये बंडेंस लेकर 240 կितना भी ऑल्टेज आने दो अउं पट इक काई सर्क रहे है ुसको ऐसा कां सांट रहे किया बोलते है wow regulation जैंदे तो इसे बूर्जशन हो तो अलुपडु इसको प्राती मों त्यप डूच्य डूड रहे है step down प्रासिस्टों बोलतो मुन बोलत ओ न्यागे इंप्रू वोल्टेज 210 क्या बोलते filtration process, input गोर्टे कमबी ओने दो ज्यादा बीओन दो output गोर्टे constant रखने को क्या बोलते regulation process. तो regulation उना जरूरी है कि नहीं? अगर adapted regulation नहीं हो रा, तो input कम हो गोई तो output ज्यादा हो गोए तो output भी ज्यादा हो गोए तो इंपड़ कम होगए तो आउटपड कम होता, इंपड़ जाद होगए तो आउटपड भी क्या होता, जाद होता, ऐसा होगए तो क्या होता, प्राब्लम हो रहा ना, बैटरी जिन्दी चार्ज होता, कीट होता, बैटरी लेट चार्ज होता, आसा चार्ज होता यह नहीं, कम वो काते हैं 200 ग्राम काते हैं 100 ग्राम किला है तो आपके पेट बगता क्या ओके ना तो बैटरी को चाहिए 4.2 से पांच वोड तक देना चाहिए चार्ज होने के लिए लगार इंपड़ल वोल्टेज अगर जाद हो गए तो भी प्राप्लम हो रहा ओल्टेज कम हो गए तो भी प् नियुकस देने लगव बैटरी फुल ओता ही नहीं जब तक बैटरी को जितना वोल्टेज चाहिए उतना प्रापर वोल्टेज नहीं दो इंदर हो अब इसमें और रहा चार्जिंग एडप्टर के अंदर और इसमें और चाहिंग अधाप्टर के अंदर हो यह मालूँ मैं ये पढ़के लेना एक हांसे काता तोड़ अडप्टर के रिकावर रहता 110 से 270 वोल के रहता इतना रहता 110 से 270 वोल के रहता एक पुरान अडप्टर में 110 से लेकर 300 वोल भी रिकावर रहता तो कुंत से 300 वोल अचा है वाद तू से अच्छा है एक एडप्टर के ऊपर ख्या लिखा है देखो ने एक आडप्टर के उपर लिखाया 110 वोल्ट से लेकर 240 तक जित्ता भी आने दो मैं आउप्ट पांच वोल्ट आउप देन दाऊं गोल्ट प्लिग के बोल रहा, एक अडजा आप्टल बूर चैजा अलिकाहत है, घ्क अन wrapping ऑखांग के लितना बोल्तका शो भाइओ्ट भाड़वताreno श्रों आफ्ट उक्षा सिर्टीए क्他 कुiral पाल्ट भोल्ट में 274 भाड़ तो इतना खम इतना ज्यादा आये तो भी मैं कंट्रोल करके मोबैल फून बैटरी को जितना चाहिए उतना प्रांपर देता हूं को कि बोल रहा तो कौन सा लेते ये लेते ये लेते जो ज्यादा गोलते है जो रेगलेशन करें तो वो लेते सब्सक्राइब होने का काम है समझें चार्जिंग अडाप्टर में चार्जिंग अडाप्टर में